अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हम vector के कॉन्सेप्ट में पढ़ेंगे additionofvectors. हम वेक्टर्स को ऐड कैसे कर सकते हैं। जिस तरह स्केलर को जो है वो हम अरिथमेटिक रूल से ऐड करते हैं, ठीक है। जैसे हम कह देते हैं कि two plus two is equal to four, तो इस तरह अरिथमेटिक रूल से हम स्केलर को तो ऐड कर सकते हैं, जैसे two K G plus two K G is equal to four K G. तो vector को जो है वो हम कैसे ऐड करेंगे, क्योंकि vector जो है वो स्केलर से बहुत डिफरेंट है। तो vector को ऐड करने के लिए हम जो रूल इस्तेमाल करते हैं उसको कहते हैं हेड टू टेल रूल, ठीक है। ये एक्चुअली जब vector को ग्राफिकली आप रिप्रेजेंट करते हैं यानी डायरेक्शन के साथ, तो उसको जो है वो हम सिंपल तरीके से फिर ऐड नहीं कर सकते, बल्कि हम हेड टू टेल रूल से जो है वो ऐड करेंगे। तो उसका क्या मतलब है, तो यहाँ पे हमारे पास दो vector हैं, एक vector है ये और दूसरा vector है ये, इन दोनों को हमने ऐड करना है। तो हम इन दोनों को किस तरह से ऐड करेंगे कि ये vector फॉर एग्जांपल अगर ए वाला vector यहीं रहे तो बी वाला vector एज it is उठा के इसके ऊपर जो है वो ऐसे हम लगा देंगे, ठीक है। रूल क्या होना है कि एक vector का हेड आएगा, दूसरे vector की टेल आएगी, हेड और टेल को आपने जोड़ना है, ठीक है। और फिर एंड पे आपने क्या करना है, इसकी टेल से शुरू होके इसके हेड तक एक vector लगा देना है और यही होगा हमारा resultant vector, या जो इन दोनों को ऐड करके vector हासिल किया गया होगा, ठीक है। तो इस तरह हम vector को जो है वो ऐड कर सकते हैं। हेड टू टेल रूल जो है वो इसको कहते हैं, एक vector का हेड और दूसरे की जो है वो टेल, ठीक है। Joining the tail of the A to the head of the B, तो ये दोनों का जो है वो सम बन जाएगा ए प्लस बी, ठीक है। आप ए vector को इस तरह पड़ा रहने दें, बी को इसके साथ ऐसे लगा सकते हैं। दूसरे vector में आप बी को इस तरह पड़ा रहने दें, आप ए को भी इस तरह लगा सकते हैं। जब आपने ए को इस तरह लगा दिया तो फिर आपका resultant vector क्या बनेगा, यानी जो आपका एडिशन vector होगा ए प्लस बी, वो ये वाला vector जो है वो बनेगा, ठीक है। तो दोनों तरह से जो है वो आप इसको ऐड कर सकते हैं, ग्राफिकली मेथड, ग्राफिकल मेथड से ऐड करेंगे, जिसको कहेंगे हेड टू टेल रूल, ठीक है। और ये यहाँ पे आपको ऐड करके दिखाया भी हुआ है कि एक vector है और दूसरा जो है वो उसकी टेल से शुरू हो रहा है, यानी है एक vector का हेड और दूसरे की टेल, और जो resultant vector होगा यानी इनका जो सम वाला vector होगा वो फर्स्ट की टेल से शुरू होगा और एंड वाला vector जो है वो उसके हेड तक जाएगा, ठीक है। A plus B is equal to B plus A, यानी दोनों जो है वो ए प्लस, चाहे आप ए में बी जमा करें या बी में ए जमा करें, दोनों का जो सम है वो सेम आएगा। जैसे मैंने आपको ये कहा कि आप ए के साथ यहाँ पे बी को रख के ऐड कर सकते हैं तब भी वही रिजल्ट आएगा, उसके बाद बी यहाँ रहने दें उसको ए में रख के ऐड ऐसे कर दें तब भी वही रिजल्ट आएगा। दोनों केसेस में रिजल्ट जो है वो आपका सेम आएगा।
जो इस तरह की प्रॉपर्टी को होल्ड करे उसको कहते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, यानी A plus B is equal to B plus A. आप ए को पहले ले आएँ, ए को बाद में ले आएँ, इससे कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ता। इसका मतलब है vector जो है वो जब आप उसको ऐड करते हैं तो वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद ये वाला जो है वो आपको यहाँ पे कुछ नज़र आ रहा है, ये देखें ए प्लस बी और बी प्लस ए दोनों को, ये बिल्कुल जैसे मैंने आपको बताया कि आप ए को बी के आगे रख के ऐड कर दें या बी यहाँ रहने दें, ए को उसके आगे रख के ऐड कर दें, इससे कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ेगा, रिजल्टेंट जो है वो आपका सेम आएगा। उसके बाद है नेक्स्ट आपका है resultant vector. Resultant vector जैसा कि अभी मैंने आपको कहा कि जब आप दो या दो से ज़्यादा vector को ऐड करते हैं, लेकिन इसके लिए रूल क्या होना चाहिए कि दो जिन वेक्टर्स को आप ऐड कर रहे हैं वो सेम नेचर के होने चाहिए, यानी वेलोसिटी का vector होना चाहिए, फोर्स का vector होना चाहिए, एक्सेलरेशन का, उसकी जो काइंड है वो सेम होनी चाहिए। जैसे F one, F two plus F three, आपने तीनों को ऐड करके जो रिजल्टेंट आएगा वो एफ आ जाएगा, ठीक है, वो रिजल्टेंट कहलाएगा। The resultant of the number of vectors of the same kind, force vectors for example is that single vector which could be the same effect of all the original vectors taken together, ठीक है। यानी फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास एक फोर्स एफ वन थी, एक फोर्स एफ एफ टू थी, आपने इनको ऐड कर दिया तो जो आपका रिजल्टेंट आया उसको आपने एफ का नाम दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे एफ जो है वो क्या कहलाएगा, resultant vector, यानी इन दोनों का जो इफेक्ट होगा उसका रिजल्टेंट, ठीक है। तो resultant vector में सेम काइंड के vector को जो है वो आप ऐड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे तो एडिशन में तो हमने समझाने के लिए ए vector ले लिया, फिर बी ले लिया, कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन resultant vector में वो resultant vector हमेशा वही vector होगा जो दो या तीन एक जैसे vector को ऐड करके हासिल किया गया होगा। उसके बाद है vector सब्ट्रैक्शन। अगर आप vector को ऐड कर सकते हैं तो क्या सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं? Yes, vector subtraction actually vector addition ही है। <clears throat> कैसे? यानी आप करते हैं ए और प्लस माइनस बी, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये माइनस बी हो गया, तो ये vector सब्ट्रैक्शन आ गया। हालांकि बेसिकली आपने क्या किया है, आपने ए में ऐड किया है माइनस बी को, ठीक है, यानी आपका माइनस बी क्या होगा, फॉर एग्जांपल आप जो है वो ए लेते हैं, बी जो है वो आपके पास जैसे फॉर एग्जांपल बी इस डायरेक्शन में है, ये आपका बी vector है, आपने ए में से इसको माइनस करना है तो आप माइनस बी लेंगी, माइनस बी क्या होगा, ऐसे उलट, इसका उलट, ठीक है। जैसे मैंने आपको डायरेक्शन का बताया था कि एक तरफ जो है वो एक्स एक्सिस पॉजिटिव होता है, दूसरी तरफ एक्स एक्सिस जो है वो नेगेटिव होता है, ठीक है। तो इसी तरह से जब आप डायरेक्शन जो है वो उसकी रिवर्स कर देंगी तो वो माइनस बी हो जाएगा। करना आपने वही है, यानी A plus minus B, head to tail rule से ही उनको ऐड करना है। बस फ़र्क क्या पड़ा कि जिसको आपने सब्ट्रैक्ट करना है आपने उसकी डायरेक्शन जो है वो रिवर्स कर देनी है, तो वो माइनस चला हो जाएगा, प्लस बी हो जाएगा माइनस बी। तो ए प्लस माइनस बी जो है वो, ये देखिए कि where minus B is the negative vector of the B. Negative vector क्या, यानी उसका रिवर्स, पॉजिटिव वाई में है तो नेगेटिव वाई में कर देना है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में है तो नेगेटिव एक्स एक्सिस में कर देना है, ठीक है।
तो रूल वही है जो हेड टू टेल रूल में हमने vector को ऐड किया था, जैसे ऐड वैसे ही करना है, ठीक है। तो ये हो गया vector सब्ट्रैक्शन। इसके लिए जो एग्जाम्पल है वो यहाँ पे आप जो है वो देख सकते हैं। ये ए है हमारे पास, पहले जो है वो बी आप, आप आ, इस, इस डायरेक्शन में था हमारा बी, लेकिन उसके बाद हमने बी को जो है वो इस डायरेक्शन में कर दिया, ठीक है, और ए को इधर लगा दिया और बी को उधर। तो अब हमारे पास जो रिजल्टेंट आ गया वो आ गया ए माइनस बी vector का सब्ट्रैक्शन, ठीक है। उसके बाद है multiplication of a vector by a scalar. Students याद रखें, vector को यानी स्केलर के साथ ऐड नहीं किया जा सकता, ना ही सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि vector और फिजिकल क्वांटिटी है, स्केलर और फिजिकल क्वांटिटी है। स्केलर को आप ऐड करते हैं अरिथमेटिक रूल से और vector को आप ग्राफिकली ऐड करते हैं हेड टू टेल रूल से। इसलिए vector को स्केलर में जमा नहीं किया जा सकता या स्केलर को vector में जमा नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन है कि क्या vector को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई किया जा सकता है? यस, हम किसी भी vector को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि स्केलर जो है वो एक, एक जस्ट मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड जो है वो vector के साथ मल्टीप्लाई होके vector की मैग्नीट्यूड जो है वो उसको बढ़ा देगी, ठीक है। और हमारे पास जो नई क्वांटिटी आएगी वो भी डिफरेंट क्वांटिटी जो है वो होगी, ठीक है। तो फिर डायरेक्शन का क्या होगा? देखें यहाँ पे अगर हम कोई भी नंबर लेते हैं, फॉर एग्जांपल उसकी जो vector की डायरेक्शन है फॉर एग्जांपल इस डायरेक्शन में है, हम एक नंबर लेते हैं टू, यानी ये एक स्केलर है, टू को हमने इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ये इस vector की जो है वो आप फॉर एग्जांपल पहले इस vector की ये vector था टू ए, इसकी मैग्नीट्यूड थी टू, आपने टू को और इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो इसकी मैग्नीट्यूड हो गई फोर ए, यानी इसकी मैग्नीट्यूड जो है वो मल्टीप्लाई हो गई, लेकिन डायरेक्शन वही रहेगी जो आप ओरिजिनल vector की डायरेक्शन होगी। कैसे आप स्केलर को vector के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं? उसकी मैग्नीट्यूड vector की मैग्नीट्यूड के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, लेकिन डायरेक्शन वही रहेगी जो आपके ओरिजिनल vector की डायरेक्शन होगी, उस पर कोई फ़र्क जो है वो नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पे कोई दो फिजिकल क्वांटिटी ले लेते हैं, एक ले लेते हैं vector और दूसरा ले लेते हैं स्केलर, मल्टीप्लाई करके देखते हैं कि क्या बनता है। तो हमारे पास vector है v और हमारे पास स्केलर है m, मैस है, ये वेलोसिटी है, तो हम इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हमारे पास बन गया एम वी। एम वी जो है वो ना मैस रहा ना vector वेलोसिटी रही, बल्कि वो एक और क्वांटिटी बन गया जिसको कहते हैं मोमेंटम। लेकिन डायरेक्शन ये कौन सी लेगा? वेलोसिटी की डायरेक्शन ही लेगा। नई फिजिकल क्वांटिटी बन जाएगी, उसकी यूनिट किसके मुताबिक होगी? किलोग्राम मीटर पर सेकंड इसके मुताबिक होगी, और उसकी जो डायरेक्शन होगी वो वेलोसिटी वाले vector की डायरेक्शन के मुताबिक होगी, यानी जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी वही मोमेंटम की डायरेक्शन होगी। इस तरह से आप किसी भी vector को स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी उन्होंने एक स्केलर यानी मैस और दूसरा vector यानी वेलोसिटी को जब मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास जो रिजल्टेंट बन गया वो आ गया मोमेंटम, नई फिजिकल क्वांटिटी। मैग्नीट्यूड उसकी यानी जो थी वो vector और जो स्केलर को मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाई करके बनी थी वो डायरेक्शन क्या होगी, वही जो ओरिजिनल vector की डायरेक्शन होगी यानी वेलोसिटी की। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, यानी generally N A, A vector है, एन जो है वो कोई भी स्केलर है, इज ग्रेटर देन ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो से यानी बड़ा होना चाहिए। कोई भी वन टू थ्री उसकी मैग्नीट्यूड कुछ भी हो सकती है, आप उसको vector के साथ मल्टीप्लाई जो है वो कर सकते हैं। अच्छा, अगर ये नंबर कोई नेगेटिव हो तो, यानी फॉर एग्जांपल आपके पास एन जो है वो माइनस टू है, अगर एन माइनस टू है तो क्या होगा, तो ए ये था, आपने टू ए किया तो डबल हो गया, आपने माइनस टू ए किया तो डबल तो हो गया लेकिन उसकी डायरेक्शन जो है वो रिवर्स हो गई, ठीक है। माइनस का मतलब यही है कि डायरेक्शन का रिवर्स होना। प्लस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे यानी पॉजिटिव नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो मैग्नीट्यूड जो है वो जितनी मैग्नीट्यूड होगी, डबल है डबल हो जाएगी, ट्रिपल है ट्रिपल हो जाएगी, डायरेक्शन वही रहेगी। लेकिन माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो डायरेक्शन तो डबल होगी होगी, लेकिन साथ जो सॉरी मैग्नीट्यूड तो डबल होगी लेकिन जो डायरेक्शन है वो उलट हो जाएगी यानी रिवर्स हो जाएगी, क्योंकि माइनस का मतलब है इन्वर्ट हो जाना ना, डायरेक्शन का रिवर्स हो जाना, ओरिजिनल जो डायरेक्शन है उसके रिवर्स हो जाना, ठीक है। तो इस तरह से आप किसी भी vector को एक स्केलर के साथ जो कि एक नंबर होता है, जो कि एक मैग्नीट्यूड होता है, बस उसके साथ आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मैग्नीट्यूड मैग्नी vector की मैग्नीट्यूड के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, लेकिन जो डायरेक्शन होगी प्रोडक्ट की वो क्या डायरेक्शन होगी, वो वही डायरेक्शन होगी जो vector की डायरेक्शन होगी, ठीक है। और नया बनने वाला प्रोडक्ट कोई और फिजिकल क्वांटिटी हो सकता है, जैसा कि यहाँ पे हमारे पास बना था मोमेंटम, जिसकी डायमेंशन और जो यूनिट होगी वो मैस और वेलोसिटी को जो यानी बनेगी उसके मुताबिक जो है वो हम लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास unit vector. Unit vector actually एक vector की डायरेक्शन को स्पेसिफाई करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। यानी लिखने के बगैर सॉरी ड्रा करने के बगैर ही पहले ही अगर किसी vector के साथ जो है वो unit vector लिखा जाए तो आपको पता चल जाए कि हमारा vector किस डायरेक्शन में है, ठीक है। और इसकी मैग्नीट्यूड क्या होती है, वन, वन होती है, ठीक है। इसीलिए इसको unit vector का नाम दिया जाता है वन, ठीक है। ये क्या करता है, ये vector की डायरेक्शन को स्पेसिफाई करने के लिए, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट कैसे हम इसको रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को जो है वो देखते हैं। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में हमें पता है कि तीन म्यूचुअल परपेंडिकुलर एक्सिस होते हैं, ठीक है। मैं स्पेस की बात कर रही हूँ, अगर प्लेन में बात करेंगे तो दो होंगे, लेकिन अब हमने तीनों की बात करनी है तो तीन होते हैं एक्स वाई जेड। तो जो vector यानी एक्स डायरेक्शन में रिप्रेजेंट करने के लिए जो unit vector हम इस्तेमाल करेंगे वो होगा आई, और वाई डायरेक्शन को स्पेसिफाई करने के लिए जो unit vector इस्तेमाल करेंगे वो होगा जे, और जेड डायरेक्शन को स्पेसिफाई करने के लिए जो unit vector इस्तेमाल करेंगे वो होगा के, ठीक है। यानी आसान लफ्ज़ों में इसको समझने के लिए कि अगर एक vector के साथ लिखा हुआ हो A is equal to three I, ठीक है, ये हमारे पास एक vector है, तो ये जो आई के ऊपर मैंने कैप का निशान डाला है ये unit vector को लिखने का तरीका है कि आप इसके ऊपर ऐसे हैट डाल देते हैं, ठीक है। ये अब ये वाली जो क्वांटिटी है, ये वाला जो vector आपने लिखा हुआ है, आपको ये क्या बता रहा है? ये आपको दो चीज़ें बता रहा है। एक तो बता रहा है कि तीन इसकी मैग्नीट्यूड है और आई जो unit vector है ये इसकी डायरेक्शन है। अब आई किसके साथ हमने स्पेसिफाई किया था? एक्स एक्सिस के साथ। तो it means कि एक ऐसा vector जिसकी मैग्नीट्यूड तीन है और उसकी डायरेक्शन किधर है? एक्स एक्सिस की तरफ, ठीक है। तो इस तरह से unit vector किसी भी, यानी हम जब कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ करते हैं तो उसमें vector की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। अगर यहाँ पे जे होता तो हम कहते हैं कि ये हमारा ए vector वाई एक्सिस में है। अगर यहाँ पे के होता तो हम कहते हैं कि हमारा vector जो है वो जेड एक्सिस में है, ठीक है। यानी इसके साथ पहले लगाएंगे आप मैग्नीट्यूड लगाएंगे जो उसकी मैग्नीट्यूड होगी, और साथ आप क्या लगाएंगे? unit vector का इस्तेमाल करेंगे। वो unit vector कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में जो थ्री म्यूचुअल परपेंडिकुलर हमारे कोऑर्डिनेट हैं जो हम डायरेक्शन के लिए रखते हैं, उसमें पर्टिकुलर एक्सिस की डायरेक्शन को बताएंगे कि हमारा vector किस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इसको फिर लिखने का तरीका जो है वो मैंने आपको बता दिया कि ऊपर हेड डालते हैं। तो जनरली आप इसको कैसे लिख सकते हैं, एक vector को लिखने के लिए उसके दो हिस्से, पहला जो है वो उसकी मैग्नीट्यूड और अगला जो है वो उसकी डायरेक्शन को बताने के लिए unit vector, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा तो मैग्नीट्यूड को आपने ए से रिप्रेजेंट कर दिया और उसके जो unit vector है उसको आपने ए हैट से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। इस फार्मूले की मदद से आप unit vector की वैल्यू जो है वो भी निकाल सकते हैं। A unit vector is equal to A vector divided by its magnitude, यानी आप इसको ऐसे लिखेंगे, हाथ से आप ऐसे लिखेंगे ए डिवाइडेड बाय ए की मैग्नीट्यूड, ठीक है, ऐसे लिखेंगे। ये vector हो गया, ये उसकी मैग्नीट्यूड होगी और बराबर हो गया ए unit vector के, हैट डालेंगे, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से जैसे vector को स्पेसिफाई करने के लिए ऊपर हल्का सा तीर का निशान डाला जाता है, बिल्कुल इसी तरह unit vector को स्पेसिफाई करने के लिए आप उसके ऊपर हैट का निशान डालेंगे, ठीक है। तो एक दफ़ा दोबारा बता दूं, ए इज़ इक्वल टू कभी भी ऐसे लिखा हुआ हो टू जे, ठीक है, तो ये ए जो है ये एक vector है, ये टू उसकी मैग्नीट्यूड है, ये जे उसकी डायरेक्शन को स्पेसिफाई करता हुआ unit vector है, जो कि ये बता रहा है एक vector जिसकी मैग्नीट्यूड दो है वो वाई एक्सिस में वाक़ है, यानी वाई एक्सिस के अलोंग है, ठीक है। तो ये तीनों के लिए हमने स्पेसिफाई कर दिया, एक्स के लिए हमने आई को स्पेसिफाई कर दिया, वाई के लिए जे को और जेड के लिए जो है वो के को, ठीक है। तो ज़्यादातर जो है वो हम एक्स वाई यानी यूज़ करेंगे तो आई जे यूज़ कर लेंगे, के जो है वो फिर तीनों के लिए हो जाएगा, ठीक है। एक और unit vector भी है जो यानी कोऑर्डिनेट के मुताबिक नहीं है लेकिन हम उसको यूज़ करते हैं, वो हमारे पास है आर की फॉर्म में, which represent the direction of the vector r and the vector n which represent the direction of the normal. R जो है वो भी हम यूज़ करते हैं पोजीशन vector को यानी इसको शो करने के लिए, किसी भी सॉरी किसी भी दो पॉइंट की पोजीशन को शो करने के लिए जो हम unit vector इस्तेमाल करते हैं वो आर होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपने किसी सरफेस के ऊपर जो है वो लेना है, जैसे प्लेन आप जो है वो लेते हैं, ये वाला जो है वो जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक vector है, ये पोजीशन vector है जो दो पॉइंट की पोजीशन को बता रहा है, ये उसका इनिशियल पॉइंट है, ये फाइनल पॉइंट है। तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए जो unit vector इस्तेमाल होगा वो आर के अकॉर्डिंग होगा, आर unit vector ही होगा, ठीक है, ठीक है। तो ये एक और unit vector भी है। उसके बाद एक और हम इस्तेमाल करते हैं जो कि कहलाता है नॉर्मल यानी कि vector जो है, जिसको आप एन vector का भी जो आप नाम देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक सरफेस है, उस सरफेस का यानी इस तरह से हमारे पास एक सरफेस है, हम कहते हैं सरफेस का एरिया vector किधर होगा, तो उस सरफेस का जो एरिया vector होगा वो नॉर्मल टू that surface. अब ये एक्चुअली आपकी तरफ होगा, आपके मोबाइल से बाहर की तरफ होगा, ठीक है। वो ड्रॉ नहीं कर सकते तो मैं इसको कुछ इस तरह से ड्रॉ कर देती हूँ। तो इसको इसकी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए जो unit vector इस्तेमाल किया जाएगा वो कहलाएगा एन, ठीक है। वो एन जो है वो कहलाएगा normal to that surface. Normal का मतलब होता है जैसे आपके पास मोबाइल है तो इसकी स्क्रीन से बाहर निकलता हुआ vector, वो नॉर्मल टू that यानी मोबाइल की जो सरफेस होगी उसका नॉर्मल vector होगा। तीन स्पेसिफाई हो गए कोऑर्डिनेट के लिए, एक पोजीशन को डिटरमिन करने के लिए जो vector है, और एक जो किसी भी सरफेस को स्पेसिफाई करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये हमारे पास सारे unit vector जो है वो हो गए, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो हमारे पास है null vector. Null vector जो है वो उसकी मैग्नीट्यूड जो है वो क्या होती है, ज़ीरो, और उसकी कोई भी डायरेक्शन जो है वो हो सकती है। जब आप दो वेक्टर्स को ऐड करें जो एक दूसरे का रिवर्स हो, उनकी मैग्नीट्यूड भी बराबर हो लेकिन डायरेक्शन ऑपोजिट हो, जैसे एक ये vector आ गया और दूसरा ये vector आ गया, दोनों की डायरेक्शन जो है वो ये ए है, ये माइनस ए है। अगर आप इन दोनों को ऐड कर दें तो आपके पास जो रिजल्टेंट आएगा वो ज़ीरो आएगा, और ज़ीरो जो है वो उसको हमने क्या नाम दे दिया, null vector का जो है वो हमने नाम दे दिया, ठीक है। तो इसको आपने इसका कहना है कि इसकी मैग्नीट्यूड ज़ीरो है जैसा कि नज़र आ रहा है, और इसकी डायरेक्शन जो है वो ऑर्बिट्रेरी है क्योंकि यहाँ पे कोई नंबर नहीं है इसके साथ जो इसकी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट यानी करे कि इस डायरेक्शन में है, तो ज़ीरो मैग्नीट्यूड है और इसकी ऑर्बिट्रेरी डायरेक्शन जो हो सकती है। रिजल्टेंट एक्चुअली ज़ीरो फिर लेने की ज़रूरत ही क्या है, एक्चुअली हम ग्राफिकली vector को ऐड कर रहे हैं तो उसका जो रिजल्टेंट आएगा वो हमें लिखना तो पड़ेगा ना। अगर वो कोई भी वैल्यू नहीं आ रही, ज़ीरो आ रहा है, तो फिर हम उसको null vector का जो है वो नाम देंगे, ठीक है। इसलिए हम इसको यहाँ पे लिखते हैं कि null vector जो है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास Equal vectors, equal vector जो है ये दो ऐसे vector को हम equal vector कह सकते हैं जो जिनकी मैग्नीट्यूड भी सेम हो, बिल्कुल ऐसे, और इनकी डायरेक्शन भी सेम हो, ठीक है, मैग्नीट्यूड भी सेम हो और डायरेक्शन भी सेम हो, तो हम ऐसे vector को equal vector जो है वो कह सकते हैं। Same magnitude and direction regardless the position of their initial point, ठीक है। कहाँ से शुरू हो रहे हैं, कोई रीजन से शुरू हो रहा है, कहीं कोई कहीं और से स्टार्ट हो रहा है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर दोनों की मैग्नीट्यूड जो है वो ये टू ए है और ये जो है वो टू बी है, दोनों की डायरेक्शन भी सेम है, मैग्नीट्यूड भी सेम है, तो ऐसे vector को जो है वो equal vector का नाम देंगे। पैरेलल vector जो है, यानी ये दोनों पैरेलल vector भी हैं, तो ऐसे पैरेलल vector जिनकी मैग्नीट्यूड सेम हो, पैरेलल की डायरेक्शन याद रखें सेम ही होती है, लेकिन अगर उनकी मैग्नीट्यूड भी सेम हो तो ऐसे vector को जो है वो हम फिर क्या कहते हैं, equal vectors जो है वो कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ डेफिनेशन थी vector से रिलेटेड, उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप फिर कर सकते हैं।